उड़ने का कीड़ा था,
उड़ने का था, मरने का नहीं।
मुझे उसकी जरूरत है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल rawel ji media में एक बार फिर से। दोस्तों, हॉलीवुड की most awaited film Venom the last dance जिसे बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए आज 4 दिन हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस फिल्म के शुरुआती 3 दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और चौथे दिन के बॉक्स ऑफिस प्रिडिक्शन के बारे में। तो देखते रहिए पूरा वीडियो। मैं आपका दोस्त सुमित के रावल। तो देरी ना करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपसे बता दूं कि हॉलीवुड की most awaited film Venom the last dance जो कि एक action adventure science fiction film है, जिसको डायरेक्ट किया है केली मार्सेल ने। वहीं दोस्तों इस फिल्म में लीड रोल में देखने को मिल रहे हैं Tom Hardy, Juno Temple, Peggy Lu. वहीं दोस्तों इस फिल्म को 1000 करोड़ रुपए के बजट में बनाया गया और इस फिल्म को इंडिया में लगभग 1200 स्क्रीन पर 24 अक्टूबर को रिलीज किया गया है, जिसे रिलीज हुए आज बॉक्स ऑफिस पर 4 दिन हो रहे हैं। तो बात करें इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो यह फिल्म अपने पहले दिन 4 करोड़ 65 लाख रुपए का, दूसरे दिन 7 करोड़ 50 लाख रुपए का, तीसरे दिन 9 करोड़ 52 लाख रुपए कलेक्शन कर चुकी है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म के शुरुआती 3 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है 21 करोड़ 67 लाख रुपए का। वहीं दोस्तों अब बात करें इस फिल्म के चौथे दिन यानी आज की, तो यह फिल्म आज लगभग 10 करोड़ रुपए कलेक्शन कर रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म के शुरुआती 4 दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है 31 करोड़ 67 लाख रुपए का। तो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन हो रहा है 38 करोड़ 50 लाख रुपए का। तो दोस्तों ये थे वेनम the last dance के शुरुआती 4 दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की रिपोर्ट। तो दोस्तों अगर आपने यह फिल्म देख लिया तो हमें नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आपको यह फिल्म कैसी लगी। साथ ही यह बताइए कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट होगी या फ्लॉप। और आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप भी वेनम यानी कि टॉम हार्डी के डाई हार्ड फैन तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस फिल्म की आने वाली सभी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की रिपोर्ट आपको मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।